नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने आईपीसी में सेक्शन 34 और एक यानी सामान्य आशय और सामान्य उद्देश्य के बारे में पढ़ा है। अनेक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में भले ही वो आ, आ, civil judge का examination हो, adpo का examination हो, एक धारा 34 का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस कई बार हम लोगों ने पढ़ा है और ये बहुत बार आता है। और इस केस का नाम है महबूब शाह बनाम Emperor, यानी महबूब शाह बनाम सम्राट। 1945 का ये केस लॉ है और इस केस लॉ के क्या फैक्ट्स थे और इसमें क्या डिसाइड हुआ था, इसे समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज के इस छोटे से वीडियो लेक्चर में हम लोग कवर करने वाले हैं महबूब शाह का वाद 1945। तो आज का टॉपिक है Mehboob Shah case, Mehboob Shah versus emperor A I A I R उन्नीस सौ पैंतालीस, ए I R उन्नीस सौ पैंतालीस पी सी, प्रिवी काउंसिल। तो ये प्रिवी काउंसिल द्वारा डिसाइड किया गया था, उस समय हाई कोर्ट्स नहीं थी, तो प्रिवी काउंसिल द्वारा ये केस निर्धारित किया गया था। और इस केस के क्या फैक्ट्स थे और इस केस में क्या-क्या हुआ था, आइए उसको समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले तो ये केस सामान्य आशय से संबंधित है। हम सभी लोगों ने धारा 34 में सामान्य आशय पढ़ा है, common intention. Common intention joint liability बताता है। जॉइंट लायबिलिटी यानी संयुक्त दायित्व बताता है। इसका तात्पर्य होता है यदि तीन लोग मिलकर, जैसे मान लीजिए एक्स वाई जेड, ये तीन लोग मिलकर ए का मर्डर करते हैं, तो ऐसी स्थिति में तीनों की लायबिलिटी मर्डर की हो जाएगी। फिर भले ही वो जेड से मरा हो, यानी जो ए है वो जेड के कृत्य से मरा है, लेकिन एक्स और वाई ने भी यदि उसको मारने में सहयोग दिया था तो तीनों का कॉमन इंटेंशन मान के एक्स और वाई के ऊपर भी धारा 302 यानी मर्डर का चार्ज लगेगा और उनको भी वही सजा दी जाएगी। ऐसा माना जाएगा जैसे वही अपराध उन्होंने ही किया है। तो ये सामान्य आशय कहता है यदि कोई अपराध दो या दो से अधिक लोग मिलकर करते हैं तो सभी की लायबिलिटी ऐसी मानी जाएगी ना, सभी का दायित्व वही होगा जो कि एक का होगा। तो इस, ये ये जॉइंट लायबिलिटी वाला एक सिद्धांत है सेक्शन 34, और इसी पर आधारित महबूब शाह का वाद है। ये महबूब शाह का वाद बहुत ही लीडिंग केस है, धारा 34 से कनेक्टेड है। इसमें महबूब शाह जो है 19 वर्ष का एक व्यक्ति है जिसे धारा 34 की वजह से 302 का अपराधी बनाया गया कि 302 में उसका कन्विक्शन हुआ, यानी धारा 302 मर्डर में महबूब शाह को कन्विक्ट किया गया, नीचे की यानी डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट द्वारा भी कन्विक्ट किया गया और इसके कन्विक्शन को high court, Lahore high court ने उस समय कंफर्म किया था। लेकिन ये प्रिवी काउंसिल में जाकर मामला पूरा उलट गया और अपील जो है वो मंजूर हो गई और जो नीचे के जो आदेश थे उसको सेट असाइड कर दिया गया। तो ऐसा क्या था, आइए समझते हैं। सबसे पहले हम इस केस के फैक्ट्स की ओर चलते हैं। फैक्ट्स यानी इसके तथ्य क्या थे। इसके तथ्य ये थे कि ये जो महबूब शाह है, he was convicted for the murder, इसको मर्डर के लिए कन्विक्ट किया गया था। हुआ यूं था कि एक इंसिडेंट हुआ था, एक लड़ाई झगड़ा हुआ था और इस लड़ाई झगड़ा में जो डिसीज्ड है अल्लाह डेड, ये अल्लाह डेड जो है he is the deceased person, और सेशन कोर्ट ने इसी मृतक के मृतक के लिए इसकी लाइबिलिटी को मानते हुए महबूब शाह को कन्विक्ट किया था। सेशन कोर्ट ने भी कन्विक्ट किया और इस कन्विक्शन को हाई कोर्ट लाहौर ने भी अफर्म कर दिया, यानी लाहौर ने भी हाई कोर्ट लाहौर द्वारा भी इसी दो सिद्धि को यानी मर्डर की सजा को कायम रखा था। ये अल्लाह डेट जो था इसका क्वारलिंग हुआ था, ही डिसीज्ड, ये मृतक है। और fight with the Ghulam Shah, इसका गुलाम शाह जो इसका कजिन है, जो महबूब शाह का जो कजिन है गुलाम शाह, उसके साथ इसकी फाइट हो रही थी। और इस फाइट के दौरान गुलाम शाह ने हेल्प मांगी, he called for assistance, he called for help. और उसकी हेल्प करते समय वली शाह और महबूब शाह, ये दोनों जो उसके कजिन ब्रदर थे, ये दोनों वहाँ पहुँचे और दोनों के पास अपनी अपनी गन थी। और ऐसी स्थिति में वली शाह ने किसी अन्य व्यक्ति को गन शॉट किया जिससे वो व्यक्ति मारा गया, और महबूब शाह ने भी गन शॉट किया लेकिन वो व्यक्ति इंजोर्ड हो गया, यानी मरा नहीं, वो इंजोर्ड हो गया। अब जो व्यक्ति, व्यक्ति वली शाह की गोली से मरा था उसके लिए कन्विक्शन महबूब शाह को भी धारा 34 में दे दिया गया। धारा 34 में कहा गया कॉमन इंटेंशन की वजह से Mehboob Shah is also guilty for the murder, और इसको भी इसको भी धारा 302 में कन्विक्शन हुआ। जब मामला अपील के लिए हाई कोर्ट में गया तो हाई कोर्ट ने भी कन्विक्शन को अफर्म कर दिया। अब मामला स्पेशल लीव लेकर यानी विशेष इजाज़त से प्रिवी काउंसिल द्वारा ये मामला गया। अब यहाँ प्रिवी काउंसिल के सामने ये इशू था, यानी इशू ये था कि क्या ये जो महमूद शाह है, क्या महमूद शाह को धारा 34 में कन्विक्शन जो किया गया है क्या वो सही है, क्या महबूब शाह को धारा 302 का कन्विक्शन धारा 34 की वजह से होना चाहिए अथवा नहीं होना चाहिए, ये इशू था। अब जो जजमेंट हुआ, जब पूरा जजमेंट जब प्रिवी काउंसिल द्वारा जजमेंट ये दिया गया कि प्री अरेंज प्लान दोनों में नहीं था, यानी वली शाह में, वली शाह और महबूब शाह में प्री अरेंज प्लान नहीं था। क्यों? क्योंकि इंसिडेंट ऐसा हुआ था कि जो इनका ब्रदर था, कजिन ब्रदर गुलाम शाह, इसने ही सीक फॉर असिस्टेंस, यानी उसने मदद मांगी और इस मदद में दोनों लोग पहुंच गए। दोनों का सेम इंटेंशन था कि मदद करना और मदद में यदि गोली मारना है तो मार भी देंगे, क्योंकि दोनों के पास गन भी थी। तो इन दोनों का इंटेंशन सेम था बट नो कॉमन इंटेंशन, लेकिन ये इंटेंशन कॉमन नहीं था। न्यायालय का ये कहना था कि दोनों का इंटेंशन कॉमन नहीं था क्योंकि दोनों के दिमाग में प्री अरेंज प्लान नहीं था, पूर्व सुनियोजित प्लान नहीं था। और यदि सुनियोजित प्लान नहीं होगा तो कॉमन इंटेंशन के तहत इसका जो महबूब शाह का जो कन्विक्शन हुआ है वो गलत हुआ है। कन्विक्शन को सेट असाइड कर दिया गया और महबूब शाह जो था कॉमन इंटेंशन की वजह से जो नीचे की सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट ने उसको दोषी ठहराया था, वो अपील केस में वो जाकर मामला पलट गया। तो ये है मित्रों, इस केस में कुल मिला के ये प्रिंसिपल let down हुआ कि कॉमन इंटेंशन में प्री अरेंज प्लान होना जरूरी है, पूर्व गठित योजना होना चाहिए, मस्तिष्क का मिलन होना चाहिए। यदि ये इस चीज़ का अभाव है तो इसी स्थिति में कॉमन इंटेंशन के तहत कन्विक्शन गलत होगा। तो ये महबूब शाह बहुत ही लीडिंग केस है। I hope आपको समझ में आया होगा। Kindly subscribe my channel Law Easy. Thank you so much.